एक जंगल में दो मेंढक पानी की तलाश में इधर-उधर घूम रहे थे, लेकिन कहीं भी पानी नहीं मिल रहा था। ढूंढते ढूंढते दोनों मेंढक एक एक गहरे गड्ढे में गिर गए। वो बाहर निकलने की कोशिश करने लगे। उस गड्ढे में पहले भी मेंढक गिरे हुए थे। वो उन दोनों मेंढकों को कहने लगे कि गड्ढा बहुत गहरा है, तुम दोनों इस गड्ढे में से बाहर नहीं निकल सकते, चाहे जितनी मर्जी कोशिश कर लो। वो दो मेंढक कूद कर बाहर निकलने का प्रयास करते रहे। वो उन दोनों मेंढकों को हौसला देने की बजाय उनका हौसला तोड़ रहे थे। वो दो मेंढक फिर भी रुके नहीं। उनमें से एक मेंढक दूसरे मेंढक की बात मानकर आराम करने लगा और बैठ गया। उसने हार मान ली थी, लेकिन दूसरा मेंढक बस कूदे ही जा रहा था। वो निरंतर कूदता ही रहा। अंत में वह इतनी ऊंची छलांग लगाता है कि वो गड्ढे से बाहर निकल जाता है। सारे मेंढक हैरान हो जाते हैं, अरे ये कैसे बाहर निकल गया, ये कैसे कर लिया इसने। बात ये थी कि वो मेंढक बहरा था, वो तो किसी की बात सुन ही नहीं सकता था। वो बाकी मेंढकों की बातें सुन नहीं सका, इसीलिए जब वो मेंढक बोल रहे थे तो उसे लगा कि वो सब उसकी कोशिश से खुश हो रहे हैं, उसके कूदने पर उसे उत्साहित कर रहे हैं। शिक्षा। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि दूसरों की राय हमें तब प्रभावित करेगी जब हम उस पर विश्वास करेंगे। भलाई इसी में है कि हमें खुद पर ज़्यादा विश्वास होना चाहिए, तभी सफलता हमारे कदम चूमेगी।